निकाई चुनाव में प्रत्याशियों की जोर अजमाईश लगातार जारी है सभी राजनेतिक पार्टियां चुनावी मैदान में जीत की दावेदारी कर रही है पार्टियों के उमीदवार अपने मुद्दे को लेकर जनता के बीच जा रहे हैं राजधानी में पहले चरण का मतदान चार मई को होना है इस चुनाव को लेकर हमारे समवाद दाता पंकश तिवारी ने कॉलविन निशाद गंज के वार्ट नमबर 69 के बीजेपी पार्शरत के प्रत्याश्री प्रमोट सिंग राजन से खास बात चीत की क्या कुछ कहा आई ये सुनते हैं हमारा शहर साफ रहे हमारे यहां के लोग स्वस्थ रहें उनको suitable को प्रदान कर सकें और हम पिनुफ जैसा शहर लखनों को बनना चाहते हैं हमारा शहर 13 नमबर पर आया है हम लोगी प्रात्विक्ता यह रहेगी कि हमारा शहार नमबर एक हो और हम सब ने मिलकर माननी प्रधार मंत्री जी ने जिस तरह से स्वच्छता अभियान को आगे बढ़ाया है हम सब भी स्वच्छता अभियान को आगे बढ़ा रहे हैं इसके अलावा हम लोग शुद्ध पेजल, मार्ग प्रकाश की सुन्दर विवस्था और जो भी पारकों में हम लोग उपें जिम लगाने का काम कर रहे हैं जो स्वास्त को मदद करेंगे इसके लवा हम लोगों ने स्मार्ट सिटी के माध्यम से बहुत सारे विलनेस केंदर हम लोग खोलने जा रहे हैं स्मार्ट सिटी से हम लोगों ने जाच के बहुत सरे केंदर बनाए हैं तो हमारा मुख्य उद्देश यह है कि जिस तरीके से हम लोगों ने पिछले 10 सालों में बहुत बेहतर किया है सहर 132 से 13 नंबर पर आ गया तो हम लोग इस सहर को 13 से एक नंबर पर ले जाना चाहते हैं औ और हमारे आधर्णी मुख्यवंत्री जी वो भी हम लोगों का मार्क्जर्शन कर रहे हैं और इसके अलावा तरह तरह की सुविधायें हम लोगों को दे रहे हैं जिससे हम लोग बहुत आराम से इस काम को कर लिजाएंगे अक्सर देखा जाता है कि आम चुना हो लोग सबा हो विधान सबा हो उससे हट करके ये निकाय चुना होता है मुद्दे छोटे होते हैं अस्थाने मुद्दे होते हैं लखनौ में लोग टेक्स देते हैं और टेक्स के आवेजी में उनको बेंट फिट जो सुबिधा हैं वो अगर देखेंगे लखनो नगर निगम पूरा लाइबिल्टी से भरा हुआ है उसका कारण है कि प्रॉपर टेक्सेशन न होना टैक्स में कहीं न कहीं अभी भी भरस्टाचार है जिसको हम लोगों को खतम करना है यदि हम लोग टैक्स में भरस्टाचार खतम कर ले जाएंगे और टैक्स अगर आप देखेंगे पूरे देश में अगर कहीं टैक्स कम है तो हमारे लखनो नगर निगम में टैक्स कम है तो हम लोगों का मेन उद्देश यह है कि अगर जनता टैक्स दे रही है तो उसको सुविधाय मिलनी चाहिए और मुझे लगता है यह सुविधाय हम करें कि वार्टों के वाड में मिल भी रही है Bitcoin के आगर ये आप 하지만 ऐसकि एने पार्क हुंता है बहतर सफके दी इसके अलावा में बहतर नेमने को मार्ण प्रकाश की विवस्था दिये तो उनको अंचीक विवस्था है Triple लोग दे रहें लेकिन जैसा कि प्रधान मंत्री जी का सपना है कि हमको इसको स्मार्ट सिटी बनाना है तो हम लोग का प्रयास रहेगा मैं अपने वार्ड में प्रयास करूंगा कि हम लोग नालियों से मुक्त वार्ड को करें यह जो ओपेन नालिया है इससे मुक्त करके इसमे underground pipeline डालकर और chamber बनाकर जब इसको नालियों से मुक्त रहेंगे open नालियों से तो साफ सफाई अपने आप में दिखाई पड़ेगी जिससे कि घास नहीं हुगेगी लोगों ने बहुत मैक्सिमम कर लिये हैं हम लोग जलनिकासी की विवस्ता जो open नालिया हैं हमारा कहना प्धान मंतरी जी कहते हैं कि हम smart city बनाएंगे तो smart city कैसे बनाएंगे, जब आप घर से बाहर निकलेंगे और बाहर open नालिया होंगी और उसमें घास निकल आती है, हमारा स्रमिक दिन भर उसमें ही काम करता है, तो हम कुछ ऐसी विवस्ता लागू करेंगे कि उसमें इंक्लोजमेंट भी न हो और विवस्ता को हम लोग इस प बड़े नाले हैं हमारे, उन बड़े नालों में अगर कहीं इंक्लोजमेंट है, उन इंक्लोजमेंट को हटाएंगे और सडकों का चोड़ी करन करेंगे, और एक मुख्य प्रयास से रहेगा जो हमारे पूरे लखनव शहर को गद्दा धब्बा लगा रहे हैं, ऐसे आप दे आप भी गिना रहे हैं, बाके परत्यासी भी गिना रहे हैं, ऐसे में जनता कहीं न कहीं चीज होगी, क्या वो चीज होगी जिसको लेकर के जनता सिर्फ आप वोड देगी जनता बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है, जनता लगातार 15 सालों से मुझे अपना आशिरवाद दे रही है, और भारी मंतर से मुझे विजयी बनाया है, पहले मैंने कॉंग्रेस से सीट ली थी, इसके पहले मैंने समाजवादी पार्टी से सीट ली थी, वाड हमारा जब यहां पर सीट क्लियर है, और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मौहल पूरा भारती जनता पार्टी के पच्छ में बना हुआ है, आदर्नी प्रधान मंतरी आदर्नी मुख मंतरी जी का जो मागदर्शन है, पूरी जनता तो उन पे ही वो है, कोई चेहरा ही नहीं, कोई फेस ही तो ये थे बीजेपी के पारसत प्रत्यासी जिनका कहना था कि जनता का असिरबाद लगातार मिलता रहा है और इस पार भी जनता का असिरबाद इन्हीं को मिलेगा